दोस्तों अगर आप कोई की वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाए और प्रेस करें हमादी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अब बने इस वीडियो में हमारे साथ क्योंकि हम करने वाले हैं इस मैच की बात सबसे पहले बात करते ही कि क्या है पिच का हाल तो ये जो मुकाबला है से एक जायद इस्टेडियम अबू धाबी में खेला जाने वाला है और अब तक यहाँ इस IPL के 21 मुकाबले खेले जा चुके है जिनमें से 8 बार पहले बैटिंग करने वाली वहीं 13 बार बाद में बैटिंग करने वाली टीम जीती है आपको बता दे कि पिचले 6 मैचों से यहाँ पर लगातार रन चेस हो रहे हैं तो टॉस जीतने वाला कप्तान टॉस जीतने के बाद गिंदबाजी करने का मतलब पहले गिंदबाजी करने का फैसला ले सकता है इन 21 मकाबलों में 135 विकेट तेज गिंदबाजों को वहीं 67 विकेट स्पीन के जादुगरों को भी मिले हैं बित्ते मैचों के साथ साथ यहाँ पर बैटिंग करना काफी जादे डिफिकल्ट होता जा रहा है तो एक बार फिर से आपको एक average score वाले मैच से काम चलाना पर सकता है अब बात करते हैं दोड़ों टीमों की possible playing 11 की और इनके form की सबसे पहले बात करते हैं दिल्ली कैपिल्स की तो दिल्ली की टीम अब तक इस IPL में 15 मकाबले खेल चुकी है सिर्फ इस्टालिस इस्टोनिस ने 65 और अंत में एक चरपटेल ने 42 रणों की पारी खेलकर अपनी टीम के इज़त को बचाया था IPL के सुरू के मैचों में दिल्ली ने अपना दम खुब दिखाया था लेकिन बाद में इन्हें जादतर मौकों पर हार का ही सामना करना पड़ा है दिल्ली के लिए सबसे बड़ी समस्या इनकी बल्लेबाजी बनी हुई है दिल्ली का कोई भी बल्लेबाज इस वक्त कॉंसिस्टेंसी के साथ परसन नहीं कर पा रहा है चाहें वो सिखर धवन हो फिर्थवी सो हो या फिर सबपन्त सबकी पारियों का जल्द ही अंत हो जा रहा है दिल्ली के टीम के पास IPL 2020 का खिताब जितने का एक सुनहरा मौका है लेकिन यह तब ही संभव हो पाएगा जब इनके सब ही बल्लेबाज अपना दम दिखाएंगे संराइजर्स के खिलाप इस करो या मरो के मुकाबले में धाकर धवन के बल्ले से अपनी एक्स टीम के खिलाप एक धमाकेदार पारी के असार नजरा रहे है वहीं स्टैलिस स्टैलिस को अगर उपर प्रमोट किया जाता है तो वो भी एक बार फिर से स्टैलिस पारी खेल सकते हैं वहीं इस IPL में 439 रन बना चुके और संराइजर्स के खिलाप 310 रन बना चुके कप्तान सरेस अयर भी एक कप्तानी पारी खेल सकते हैं में सिमरन हेटमायर की वापसी हो तो उनकी भी एक हिट पारी दिल्ली की डूबती नईया को पार लगा सकती है बात कर अगर इनकी गेंदबाजी की तो पूरे टूनामेंट के दौरान इनके गेंदबाजों के कावील ये तारीफ परतसन किया है खास करके इस IPL में 20 विकेट ले चुके नौटिया और 25 विकेट ले चुके रभाडान है और एक बार फिर से अपने विरोधी बल्लेवाजों की कड़ी परिक्षा लेने के लिए ये दोनों गेंदवाज तयार है रवी चंदर असवीन पर भी इस मुकाबले में काफी कुछ डिपेंड करेगा अब बात करते हैं संड्राज़र सहद работ की तो संड्राज़र सहदराबाद की टीम भी इस IPL में 15 मुकाबले खेल चुके हैं को भी 13 टीन अट रजन को 16 और रासीद खान को 19 विकेट मिल चुके हैं इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि संराइजस का हर एक गेंदबाज इस वक्त कितने अच्छे फॉर्म में हैं क्वालिफायर 2 जैसे एक बड़े मुकाबले में भी इनके सभी गेंदबाजों का राज हो सकता है संराइजस हैदराबाद की टीम को और इनके खिलाडियों को बड़े मैचों का काफी जादे अनवाव है वहीं दिल्ली की टीम को इस बात का जरासा भी अनवाव नहीं है जिसका फाइदा संराइजस की टीम को मिल सकता है बात करें अगर इनकी बल्लेबाजी की तो इस आईपिल में 546 सन बना चुके डेवीड वर्नर अपनी एक्स टीम के खिलाफ करारा वॉर कर सकते हैं वही रिधिमान सहा की भी इस मुकाबले में वापसी होगी तो उनके बल्ले से भी एक बिध्वनसक पारी के असार नजर आ रहे हैं RCB के खिलाफ एलिमिनेटर मुकाबले में केन विलेंसन ने 50 सनों की नावाद पारी खेल कर सनराइजस का संसेट होने से बचाया था और इस मुकाबले में भी वो मनिस पांडे के साथ मिलकर सनराइजस की नईया को पार लगा सकते हैं अब बात करते हैं फैंटेसी पाउर 11 प्र की थी वहीं एक में सनराइजस को जीत मिली थी और इस साल वी इन दोन टीमों के भी दो मुकाबले खेले जा चucky हैं और दोनों ही मुकाबलों में सनराइजस को जीत मिली है अब बात करते हैं फैंटेसी पाउर 11 प में एक्स फक्टर का रोल प्ले कर सकते हैं वहीं संराजिस हैदराबाद की तरफ से इस IPL के मात्र 6 मैचों में 13 विकेट चटका चुके जैसन होलडर X-Factor का रोल प्ले कर सकते हैं आपको बता दें कि यह दोनों की लेडी मेरी Fantasy Power 11 की टीम के कैप्टन और वाइस कैप्टन भी है आप भी अपनी टीम Fantasy Power 11 पर बनाकर आईपोन 11 के साथ साथ धेर सारे रियल कैस्ट प्रैजेंज भी जीत सकतो हो जी हां लिंक आपको नीचे मिल जाएगा तो यह देर किस बात की मौका भी है और दस्तूर भी है Fantasy Power 11 के जैसा आपके पास कोही नूर भी है लिंक आपको नीचे मिल जायागा थोड़ी सी अपनी बुद्धी को चलाईए और दबा कर कमाईए Fantasy Power 11 पर जैस कौन होगा दमदार क्या दिल्ली अपना दम दिखा कर फाइनल में करेगी क्वालिफाई या फिर संराइजस का होगा संराइज तो मैं आपको बता दू कि मेरे अनुसार संराइजस का इस मकाबले में हो सकता है संराइज जी हाँ इस मैस जूरी जादा जनकारी के लिए आप हमें हमारे टेलिग्राम चैनल पर जॉइन कर सकते हैं आपको भी लगता है कि इस मकाबले में Sunrises का होगा Sunrise तो इस वीडियो को एक लाइक जरू दीजेगा और अगर आपको लगता है कि दिल्ली अपना दम दिखायागी तो कमेंट करके जरू बताएगा हमारे साथ मिलकर आपेल का लोगत उठाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वैल आइकन को भी प्रेस कर लेने धन्यवाद